कल रात को करीब और दस बजे हमारे पास इस घटना की जानकारी मेरी थी जिसमें की बीट आफिसर को वहां के मैनेजर ने कॉल करके बताया था कि कुछ एक राउंड समा पर फायर हुए हैं उसको ध्यान में रखते हुए लोकल पुलिस, बीट आफिसर्स और जो स्पेशलाइज टीम डिस्टिक्ट की हैं उन्होंने मौके पर रिस्पॉंड करा पहुंचने पर जब ये घटना कन्फरम पाई गई कि वहां पर फायरिंग हुई है तो हमने क्राइम टीम को भी बुलाया और वहां पर कुछ एक राउंड फायर होने कन्फरम पाई गए उसके बाद में एक दोरान मौका जब हमने चेक करा तो एक व्यक्ति वहां पर मुरत पाया गया है ध्यान में रखते हुए मल्टीपल टीम्स डिस्टिक्ट में जितनी भी स्पेशलाइज टीम्स है और पुलि जिन्हों ने इस घटना को अंजाम दिया है वो कौन लोग हैं कहां से आए किस तरह से आए और किस तरह से घटना को अंजाम देने के बाद गए हैं इन सारे चीजों पर भी काम करने के लिए लग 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 टीमों का गठान में किया है अभी उस आस्पेक्ट पर काम करने हैं और उसके बाद कुछ और हम आगे बढ़ेंगे इन्वस्टिकेशन में तब ये चीज़े क्लियर होगी. विक्तिम है कि उसके किसी गैंग से जोड़ेने कि अपको कुछ समावना? किस chiुछ जाैँ में ए विक अपको अझे न्याएंजा वाम आगामिपरेने से जाओेने कि अजय जागा है किसी ए विरियरतीत किसी किसी ए जब शुरोबेंसे.